एक स्वस्थ मनुष्य में खाना लगभग कितने घंटे में पच जाता है? देखिए, अच्छे से पचने के लिए कम से कम आपको छह घंटा छोड़नी चाहिए। अब समझो भाई कुछ एक्स्ट्रा बातें, आज के लिए इतना ही रहने देते हैं, फिर आप आज आगे कल करेंगे। अभी समझिए, एक आदमी को खाना पचने के लिए ना कम से कम छह घंटे छोड़ना चाहिए और इस छह घंटे के बीच कुछ भी नहीं खाना चाहिए। जैसे आपने सुबह आठ बजे नाश्ता कर लिया तो कंप्लीट सोचिए कि हम दो बजे खाएं, पहला चीज छह घंटे उसको टाइम दीजिए। बार बार छोड़ेंगे तो बार बार लीवर से निकालना पड़ेगा बिलीरुबिन वगैरह ये सब चीजें। दूसरा चीज, जब आप खाना खा लेते हैं तो आपको ज्यादा पानी नहीं पीना चाहिए। अगर ढकच के पानी पी लेंगे ना, ढकच के पानी पीने मतलब समझते हैं हुमच के, तो पानी आप कोशिश करिए कि जब आप खाना खा रहे हैं तो मैक्सिमम पानी पीजिए आधा गिलास खाना खाने के दौरान। रीजन क्या है कि अगर आप देखेंगे इसको, सब कहाँ गया जी, ये देखिए, ये हमारी यही सब ना पाचन की क्रिया हो रहा है, पेट वगैरह है यहाँ पर। अगर आप मान लीजिए एक लोटा पानी पी लेंगे तो जो हाइड्रोक्लोरिक एसिड निकल रहा है वो पंचुछुर हो जाएगा, इधर से कोलेसिस्टोकाइनिन ऊपर छुचु, मतलब सब चीज पंचुछुर हो जाएगा। तो पंचुछुर हो जाने पे सीबीएसई वाला पंचुछुर को कहता है डाइल्यूट, डाइल्यूट हो जाएगा, पतला हो जाएगा। तो पानी ज्यादा मिला देंगे पंचुछुर हो जाएगा, खाना अच्छा से पचेगा नहीं, तो जो तेल वगैरह है वो ऊपर रह जाएगा और नीचे का एरिया हो जाएगा, पच जाएगा, तो तेलौस रहेंगे तो कहेंगे एसिडिटी हो गया। तो खाना खाते वक्त कम से कम पानी पीना चाहिए, ज्यादा पानी नहीं पीना चाहिए। अभी ना कि पानी नहीं पिए, आधा गिलास पी सकते हैं मैक्सिमम, समझिए तो एक गिलास। लेकिन कई आदमी खाना के दौरान एक हक दो दो गिलास पी लेता है। जब खाना खा लिए हैं उसके एक डेढ़ घंटे बाद दबा के पानी पी लीजिए, लेकिन उस टाइम नहीं वरना खाना पतला हो जाए। दूसरा, खाना खाने के बाद आपको नींद आती होगी, देखें कभी, हाँ, खाना खाने के बाद नींद क्यों आती है? देखिए, पूरा बॉडी जो है ना, बॉडी में मेन ताकत का हिस्सा होता है ब्लड। जब कभी आप खाना खाते हैं तो शरीर के चारों ओर का ब्लड जो है वो इन सारे चीजों के, के पास आ जाता है और कहता है तुम पचाओ, तुम पचाओ। मतलब जो ब्लड होता है ना, ब्लड ब्रेन से लेके ए टू जेड चीज, वो कहां पे चले आते हैं? पेट में। अब कई लड़कों को लगता है कि सर पेट के अंदर ब्लड आ जाता है, नहीं, देखो भाई, जो पेट है बाबू, ये पेट की तो अपनी भी दीवारें हैं, छोटी आंत की अपनी भी दीवारें हैं, छोटी आंत के दीवारों के बीच में ब्लड है। हम ये, ये खाली जगह में नहीं बोल रहे हैं जहां खाना है, वरना उल्टी करते तो ब्लड क्यों आए, नहीं आता। ये इसकी जो दीवारें हैं पेट की, जैसे ये पेट है, अब इस पेट की अपनी भी तो दीवारें हैं, हाँ, ये इतनी मोटी दीवार है, इस दीवार में भी तो ब्लड है, है कि नहीं है? इसमें भी तो एनर्जी चाहिए। तो देखिए पूरे पाचन को कंट्रोल कौन करता है? तो ब्रेन करता है। तो ब्रेन जो होता है ना, सिग्नल देने लगता है किसको? पेट को। बॉडी के ज्यादातर ब्लड जो होते हैं इसके अंदर आ जाते हैं, ये इस मोटे वाले मतलब मोटाई में चले, इसमें ब्लड नहीं आता, इसमें तो खाना रहता है, इसकी दीवारों में आ जाता है। और ब्रेन जो होता है ना, यहाँ ब्लड की कमी होने लगती है, इसलिए जैसे खाना खाइएगा तो शुरुआत के आधा घंटा में ज़्यादा मेहनत होता है, तूड़ ताड़ यहाँ ज़्यादा होता है, ब्रेन इसको कंट्रोल करता है, तो ब्रेन बाकी चीज़ को छोड़ देता है, तो खाना के बाद आदमी लेटने लगता है। हाँ, इसलिए जब कोई काम करने जा रहा है तो कोशिश कीजिएगा उसके एक घंटा तक कुछ ना खाएं उससे पहले, वरना फिर खा लेंगे तो फिर नींद आने लगेगा। तो खाना खाने के बाद नींद क्यों आता है समझ में आ गया आप लोग को। खाना खाने के टाइम ज़्यादा पानी उनी नहीं पीना चाहिए। चलिए नेक्स्ट क्लास को कब करेंगे?